हेलो दोस्तों, नमस्कार। educationgarh चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज है 18 जनवरी 2021 और 18 जनवरी 2021 से chhattisgarh daily current affairs संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते हैं, सारे क्वेश्चन के बारे में डिटेल से discuss karenge और हर क्वेश्चन से संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको बताऊंगा, तो आप इस video को पूरा लास्ट तक देखिए। आज का PDF आप हमारे telegram channel से जुड़कर download कर सकते हैं। telegram channel का लिंक video के डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ, वहाँ से आप हमारे telegram channel से जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों चलिए करंट अफेयर सेशन का हमारा आज का पहला क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ने से पहले कल जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर क्वेश्चन किए थे उन्हें हम यहाँ पर फटाफट रिवीजन करते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, कल का हमारा करंट अफेयर का पहला क्वेश्चन है जिन्हें हम यहाँ पर रिवीजन करते हैं। हाल ही में हमारे ग्राम सभा की 25वीं कड़ी का प्रसारण कब हुआ? तो इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन 4, अर्थात दोस्तों 1 और 4 दोनों है, अर्थात दोनों सेम ही है। चलिए दोस्तों यहाँ पर करंट अफेयर सेशन का नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में देश के सबसे अच्छे मुख्यमंत्री की सूची में भूपेश बघेल को कौन से स्थान प्राप्त हुआ है? इसका आंसर, इसका सही आंसर है ऑप्शन 3, छठवां स्थान प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में one nation one ration card प्रदेश में कब लागू होगा? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन थर्ड, अप्रैल 2021 से प्रदेश में one nation one ration card योजना लागू होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में देश भर के विद्युत गृहों में छत्तीसगढ़ के विद्युत गृह कौन से स्थान पर है? इसका सही आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, प्रथम स्थान पर है। करंट अफेयर सेशन का हमारा आज का पहला क्वेश्चन है। यहाँ पर देखिए करंट अफेयर सेशन का हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में छत्तीसगढ़ राज्य सरकार बच्चों के लिए अलग से बजट तैयार करने वाला भारत का कौन सा राज्य बन गया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन 4, चौथा राज्य बन गया है जो छत्तीसगढ़ बच्चों के लिए एक अलग से बजट तैयार करने वाला है। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। बच्चों के लिए राज्य में अब अलग से बजट, ऐसा करने वाला देश का यह चौथा राज्य होगा। प्रदेश में हर साल करीब 8 लाख बच्चों का जन्म होता है और राज्य में इस समय नवजात से लेकर 18 वर्ष तक बच्चों की कुल तादाद संख्या है 80 लाख करीब से आसपास है। इसके लिए विकास के लिए सरकार के आधा दर्जन विभाग की कई योजनाएं चलाते हैं। इनमें महिला एवं बाल विकास तथा स्वास्थ्य विभाग मुख्य है। अकेले महिला एवं बाल विकास विभाग इस साल अपने 2200 करोड़ के बजट में से बच्चों पर 1400 करोड़ खर्च कर रहा है, जबकि स्वास्थ्य विभाग 85 से 90 करोड़ खर्च करता है। यही राशि केवल टीकाकरण, बाल हृदय योजना और कॉक्लियर इम्प्लांट और मातृ शिशु योजना पर खर्च की जाती है।
करंट अफेयर सेशन का हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में प्रदेश के कौन से जिला न्यूनतम समर्थन मूल्य पर धान खरीदने में प्रदेश में प्रथम स्थान पर है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन फोर, जांजगीर चांपा जिला न्यूनतम समर्थन मूल्य पर धान खरीदने में प्रदेश में पूरा टॉप पर है। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। धान से हमारा जिला टॉप पर, टारगेट से 22 लाख क्विंटल दूर। धान, धान से मामले में हमारा जिला जांजगीर चांपा प्रदेश के में टॉप बना हुआ है। यहाँ 80 लाख के विरुद्ध तिरसठ लाख चौदह हजार क्विंटल धान की प्राप्ति हो चुकी है। वहीं चौंतीस लाख तिहत्तर हजार धान का उठाव भी हो चुका है, जबकि सेंटरों में केवल अट्ठाईस लाख इकतालीस हजार क्विंटल धान ही शेष बचा है। उठाव के मामले में भी औसत प्रतिशत अन्य जिलों से आगे है। जिले में दो सौ इकतीस धान केंद्रों में से इस बार समर्थन मूल्य पर धान खरीदी की जा रही है। पिछले वर्ष दो हज़ार उन्नीस में केंद्र बनाए गए थे। दोस्तों पिछ-, पिछले वर्ष कितना केंद्र बनाए गए थे? तो पिछले वर्ष दो सौ नौ केंद्र बनाए गए थे। इन केंद्रों में 80 लाख क्विंटल से अधिक धान खरीदी का टारगेट रखा गया था। यहाँ पर देखिए दोस्तों ये कितना है, दो सौ नौ केंद्र पिछले वर्ष बनाए गए थे। इस बार कितना केंद्र है? तो इस जिले में दो सौ इकतीस केंद्र बनाए गए हैं। अब दोस्तों धान खरीदी के मामले में छत्तीसगढ़ का जो जांजगीर चांपा जिला है ये टॉप पर है। तो आप छत्तीसगढ़ के मैप में देखिए दोस्तों, यह है जांजगीर चांपा जिला यहाँ पर है। देखिए दोस्तों यह है छत्तीसगढ़ के मैप में जांजगीर चांपा जिला और जांजगीर चांपा जिले का पूरा व्यू यहाँ पर दिखाया गया है। जांजगीर चांपा जिले से कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों। ये जांजगीर और चांपा है, यहीं से भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। दोस्तों ये जो जांजगीर शहर है इसका प्राचीन नाम क्या था? तो दोस्तों जांजगीर शहर का प्राचीन नाम था जाज्वल्यपुर। और दोस्तों जाज्वल्यपुर का को किसने बसाया था? तो दोस्तों जाज्वल्यपुर को कलचुरी राजवंश के राजा जाज्वल्य देव प्रथम द्वारा जांजगीर शहर की स्थापना किया था। यहाँ पर है दोस्तों ये जो चांपा है, चांपा का प्राचीन नाम क्या है? तो दोस्तों चांपा का प्राचीन नाम है मदनपुर। दोस्तों इन्हें मदनपुर के नाम से इन्हें जाना जाता था। और दोस्तों ये चांपा है किस नदी के किनारे बसा है? तो दोस्तों ये चांपा है यह हसदेव नदी के किनारे। ये जो दोस्तों हसदेव नदी है, हसदेव नदी से भी कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है दोस्तों। जैसे हसदेव नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो दोस्तों हसदेव नदी का उद्गम कोरिया जिले के रामगढ़ कैमूर पहाड़ी से दोस्तों हसदेव नदी का उद्गम होता है। और यहाँ पर दोस्तों यह जो जांजगीर चांपा जिला है यह प्रदेश में सर्वाधिक तहसीलों की संख्या वाला जिला है। अर्थात दोस्तों छत्तीसगढ़ का यह ऐसा जिला है जहाँ पर सर्वाधिक तहसील है। यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण ऐतिहासिक स्थल है उनके बारे में जानते हैं, जैसे यहाँ पर है कोटमी सोनार। दोस्तों जो कोटमी सोनार है यहाँ पर प्रदेश का प्रथम क्रोकोडाइल पार्क की स्थापना यहाँ पर किया गया है दोस्तों। और कोटमी सोनार में घड़ियाल पार्क भी यहाँ पर स्थापित किया गया है। दोस्तों जांजगीर चांपा जिले में एक कोटगढ़ किला है। तो दोस्तों जो छत्तीसगढ़ के छत्तीसगढ़ों में से एक गढ़ है। और यहाँ पर दोस्तों शक्ति है, ये देखिए दोस्तों ये जो शक्ति है दोस्तों यह छत्तीसगढ़ के चौदह देसी रियासतों में से दोस्तों जो शक्ति देसी रियासत था यह छत्तीसगढ़ का सबसे छोटा देसी रियासत था। और दोस्तों छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा देसी रियासत कौन था? तो दोस्तों बस्तर है छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा देसी रियासत। यहाँ पर है दोस्तों खरौद। दोस्तों जांजगीर चांपा जिले में खरौद है और खरौद को छत्तीसगढ़ का काशी के नाम से इन्हें जाना जाता है। दोस्तों यहाँ पर है शिवरी नारायण। दोस्तों ये देखिए ये जो क्या है यहाँ पर शिवरी नारायण। दोस्तों शिवरी नारायण रामायण कालीन स्थल है। और दोस्तों इसका से कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि दोस्तों जो भगवान श्री राम थे यहाँ शिवरी नारायण में सबरी के जूठे बेर खाए थे। और यहाँ पर दोस्तों माघ पूर्णिमा के दिन यहाँ पर मेला का आयोजन किया जाता है। यहाँ पर दोस्तों एक महत्वपूर्ण गांव है जिसका नाम है किरारी। दोस्तों जो किरारी है यहाँ पर सातवाहन कालीन काष्ठ सिस्टम प्राप्त हुए हैं। दोस्तों कहाँ क्या प्राप्त हुआ है? तो यहाँ से जो किरारी गांव है यहाँ से सातवाहन कालीन काष्ठ स्तंभ प्राप्त हुआ है। और दोस्तों जांजगीर चांपा जिले में है बालपुर। दोस्तों जांजगीर चांपा जिले के जो बालपुर है इन्हें साहित्य का तीर्थ का नाम से इन्हें जाना जाता है। और यहाँ पर महत्वपूर्ण साहित्यकार का दोस्तों यहाँ पर जन्म हुआ था बालपुर में। तो बालपुर में कौन कौन से साहित्यकार का जन्म हुआ था? लोचन प्रसाद पांडे। दोस्तों जो लोचन प्रसाद पांडे हैं यह छत्तीसगढ़ के प्रथम नाट्यकार के नाम से इन्हें जाना जाता है और इनके द्वारा लिखा गया प्रथम नाटक है कलिकाल। दोस्तों जो कलिकाल नाटक लोचन प्रसाद पांडे द्वारा लिखा गया था और यह छत्तीसगढ़ का प्रथम नाट्य है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर फिर भी जन्म हुआ है मुकुटधर पांडे। दोस्तों जो मुकुटधर पांडे का जन्म भी बालपुर में हुआ है और यह दोस्तों छायावादी काव्य धारा के जनक के रूप में इन्हें जाना जाता है मुकुटधर पांडे को। और दोस्तों मुकुटधर पांडे द्वारा लिखा गया छायावाद से संबंधित पहला ग्रंथ कौन है? तो कुर्री के प्रति। कुर्री के प्रति छायावाद से संबंधित प्रथम ग्रंथ है जिन्हें मुकुटधर पांडे द्वारा लिखा गया है। तो साथ ही दोस्तों यहाँ पर बंसीधर पांडे का भी जन्म हुआ है। दोस्तों जो बंसीधर पांडे यह छत्तीसगढ़ का प्रथम छत्तीसगढ़ी उपन्यासकार है। और दोस्तों बंसीधर पांडे द्वारा लिखा गया छत्तीसगढ़ी में प्रथम उपन्यास कौन है? तो हीरू की कहानी बंसीधर पांडे द्वारा छत्तीसगढ़ी में लिखा गया प्रथम उपन्यास है।
यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये जो शिवरी है, शिवरी नारायण है दोस्तों, यहाँ पर कौन कौन से नदी को यहाँ पर दोस्तों वो होता है, संगम होता है दोस्तों। यहाँ पर शिवनाथ नदी, महानदी और जोक नदी, इन सभी नदी का दोस्तों यहाँ पर संगम होता है। और यहाँ पर दोस्तों जो चंद्रपुर है, यहाँ पर कौन कौन सी नदी का यहाँ पर संगम है? तो दोस्तों मान मांड नदी, शिवनाथ नदी और दोस्तों यहाँ पर कौन सी नदी है, यहाँ पर देखिए दोस्तों यहाँ पर लात नदी। दोस्तों चंद्रपुर में कौन कौन सी नदी का संगम होता है? तो चंद्रपुर में देखिए दोस्तों यहाँ पर जो महानदी है और लात नदी और दोस्तों यहाँ पर मार नदी, इन सभी नदी का संगम चंद्रपुर में होता है। इन्हें आप याद रखिए। यहाँ पर दोस्तों कौन कौन से नदी का संगम होता है? तो शिवरी नारायण में महानदी, शिवनाथ और जोक नदी का संगम। जांजगीर चांपा जिले के दोस्तों यहाँ पर देखिए ये जो अकलतरा ब्लॉक है दोस्तों, यहाँ पर है दलहा पहाड़। दोस्तों जो दलहा पहाड़ है इसकी औसत ऊंचाई कितनी है? तो इसकी औसत ऊंचाई है 750 मीटर से 850 मीटर के मध्य इनकी औसत ऊंचाई है। और दोस्तों दलहा पहाड़ से एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि दोस्तों दलहा पहाड़ में नाग पंचमी पर दोस्तों यहाँ पर मेले का आयोजन किया जाता है। दोस्तों जांजगीर चांपा जिले में पीथमपुर नामक एक धार्मिक स्थल है। दोस्तों यहाँ पर कौन से मंदिर है? तो यहाँ पर दोस्तों कलेश्वर महादेव के मंदिर है और यह दोस्तों हसदेव नदी के तट पर है। दोस्तों एक से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि दोस्तों जो पीथमपुर है यह किस नदी के किनारे बसा है? तो दोस्तों जो पीथमपुर है यह हसदेव नदी के किनारे स्थित है। यहाँ पर दोस्तों चंद्रपुर में दोस्तों जो महानदी के किनारे बसा है और यहाँ पर दोस्तों चंद्र हासनी माता की मंदिर है चंद्रपुर में। आप इतने फैक्टर को इस क्वेश्चन से रिलेटेड करके याद रखिए। करंट अफेयर सेशन का हमारा आज का अगला क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए हमारा आज का अगला क्वेश्चन है, हाल ही में प्रदेश में पहली बार कितने प्रतिशत बजट का प्रस्ताव वित्त विभाग ने सभी विभाग से मांगी है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सेकेंड, छः प्रतिशत कटौती बजट प्रस्ताव वित्त विभाग ने अन्य सभी विभागों से मांगी है। अर्थात दोस्तों इस साल जो बजट है उसमें कुल कितने प्रतिशत की कमी होने वाला है? तो इसमें छः प्रतिशत की कमी की वा-, होने वाला है। दोस्तों यहाँ पर छः प्रतिशत कटौती किया गया है। बीस साल में पहली बार कटौती का बजट, कोरोना का राज्य की अर्थव्यवस्था पर असर। छत्तीसगढ़ राज्य गठन के बाद अब से अब तक प्रदेश के बजट का आकार हर साल लगभग दस प्रतिशत तक बढ़ता है, लेकिन इस बार कोरोना ने सारी कहानी उलट दी है। पिछले साल अप्रैल से दिसंबर तक राज्य की कमाई में भारी कमी आई है। इसका असर प्रदेश के आने वाले बजट पर भी पड़ेगा और 20 साल में ऐसा पहली बार होगा कि जब राज्य में कटौती का बजट पेश किया जाएगा। वित्त विभाग ने सभी विभाग को चिट्ठी लिखकर छः प्रतिशत कटौती के साथ प्रस्ताव मांगा था। इसलिए अब पूरे बजट में लगभग छः प्रतिशत कटौती तय मानी जा रही है। इसके बाद इस बार का बजट करीब एक लाख करोड़ रुपए होगा। दोस्तों इस बार कितना का बजट होगा? तो एक लाख करोड़ रुपए का दोस्तों यहाँ पर बजट हो सकते हैं छत्तीसगढ़ का। करंट अफेयर सेशन का हमारा अगला क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में परमाणु खनिज अन्वेषण और अनुसंधान निदेशालय के सर्वे के खुलासा के बाद प्रदेश के किस शहर में लिथियम खदान शुरू किया जाएगा? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन थर्ड कटघोरा में परमाणु खनिज अन्वेषण तथा अनुसंधान निदेशालय के सर्वे खुलासा के बाद कटघोरा शहर में लिथियम का खदान शुरू होगा। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। चीन पर निर्भरता खत्म करने छत्तीसगढ़ के कोरबा जिले में लिथियम की खदान होगी शुरू। छत्तीसगढ़ के कोरबा जिले में लिथियम का भंडार मौजूद है। परमाणु खनिज अन्वेषण और अनुसंधान निदेशालय के सर्वे में इसका खुलासा हुआ। सर्वे का जो रिजल्ट आया इसके अनुसार जिले में पर्याप्त मात्रा में रेयर अर्थ एलिमेंट्स की उपलब्धता है। हालांकि अभी इस पर शोध जारी है। जिले के कटघोरा वन मंडल के गढ़हटरा क्षेत्र में लिथियम का उपलब्धता को लेकर सर्वे किया गया था। सौ स्क्वायर किलोमीटर क्षेत्र में एक सौ अड़तीस नमूने के एकत्र किए गए थे। इन नमूने को जांच के बाद पता चला कि यहाँ रेयर अर्थ एलिमेंट के साथ के साथ ही इससे संबंधित तत्वों का भी पर्याप्त मात्रा मौजूद है। अब दोस्तों छत्तीसगढ़ के कोरबा जिले के दोस्तों जो कटघोरा है यहाँ पर लिथियम खदान शुरू किया जाएगा। तो आप छत्तीसगढ़ के मैप को देखिए दोस्तों, यह है छत्तीसगढ़ के मैप और छत्तीसगढ़ के मैप में दोस्तों यहाँ पर है कोरबा जिला और दोस्तों कोरबा जिले का पूरा व्यू यहाँ पर दिखाया गया है। दोस्तों यहाँ पर देखिए ये जो मैप है यहाँ पर है कटघोरा, यहीं पर है दोस्तों लिथियम खदान शुरू की जाएगा। अब दोस्तों यह कोरबा जिला है तो कोरबा जिले से कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, उन्हें भी यहाँ पर देखने का प्रयास करते हैं। दोस्तों कोरबा जिले का गठन कब हुआ था? तो दोस्तों कोरबा जिले का गठन उन्नीस सौ अंठानवे को हुआ था। और दोस्तों कोरबा जिला है यह किस नदी के किनारे बसा है? दोस्तों जो कोरबा है यह हसदेव नदी के किनारे बसा है। और दोस्तों हसदेव नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो कोरिया जिले के दोस्तों रामगढ़ कैमूर पहाड़ी से हसदेव नदी का उद्गम हुआ है। दोस्तों यहाँ पर कोरबा जिला है, यह पर सर्वाधिक मात्रा में गोंडवाना क्रम की चट्टानें फैली हुई है। दोस्तों इसके जो कुछ इलाके हैं यहाँ पर ड्रकम टाइप की चट्टानें भी फैली हुई है। और दोस्तों कोरबा जिले में प्रमुख कोयला भंडारण क्षेत्र जैसे कुसमुंडा, गेवरा, दीपका आदि है। दोस्तों जो कोरबा कोयला खदान है यह प्रदेश का सबसे बड़ी मशीनीकृत कोयला खदान है। और दोस्तों कोरबा जिले के जो मुकुंद घाट कोयला खदान है यह प्रदेश का सबसे बड़ी यांत्रिकृत कोयला खदान है। दोस्तों कोरबा जिले में प्रमुख बॉक्साइट भंडारण क्षेत्र कौन कौन से हैं? तो दोस्तों प्रदेश में बॉक्साइट भंडारण क्षेत्र कोरबा जिले में पुटका पहाड़, पवन खेड़ा, केरता पहाड़ आदि से बॉक्साइट का उत्खनन किया जाता है। यहाँ पर मुख्य जनजाति जैसे कोरबा जिले में कोरवा, कंवर आदि जनजाति निवास करती है। दोस्तों कोरबा में जो एनटीपीसी कोरबा है इसकी स्थापना कब हुआ था? तो दोस्तों कोरबा के एनटीपीसी की स्थापना 1978 को हुआ था। और दोस्तों एनटीपीसी कोरबा से उन्नीस सौ तिरासी में विद्युत उत्पादन का कार्य प्रारंभ किया गया है। और दोस्तों एनटीपीसी कोरबा से कुल कितने मेगावाट का विद्युत उत्पादन किया जाता है? तो यहाँ से दोस्तों टोटल 2600 मेगावाट का विद्युत उत्पादन किया जाता है। दोस्तों कोरबा जिले में है बालको। दोस्तों जो कोरबा जिले में बालको है इसका पूरा नाम क्या है? तो दोस्तों इसका नाम है भारत एल्युमिनियम कंपनी लिमिटेड। दोस्तों इसका जो नाम है बालको। और दोस्तों बालको की स्थापना कब हुआ था? 1965 को बालको की स्थापना हुआ था। और दोस्तों बालको से 1975 में यहाँ से उत्पादन कार्य प्रारंभ हुआ था। फिर दोस्तों यहाँ पर जो बालको है इसे दोस्तों 2001 में दोस्तों जो स्टारलाइट कंपनी द्वारा दोस्तों इनके जो कुछ हिस्सों का शेयर को खरीदा गया, जिसके कारण अब दोस्तों जो बालको है यह संयुक्त रूप से उपक्रम है। दोस्तों यह पहले सार्वजनिक उपक्रम था, लेकिन दोस्तों अब यह वर्तमान में संयुक्त उपक्रम। दोस्तों कोरबा जिले में स्थित कुछ महत्वपूर्ण ऐतिहासिक स्थल के बारे में जानते हैं। दोस्तों यहाँ पर है तुम्माड़। दोस्तों जो तुम्माड़ है यह छत्तीसगढ़ में कलचुरियों की प्रथम राजधानी है। और यहाँ पर देखिए दोस्तों ये जो पाली है यहाँ पर है पाली का शिव मंदिर। दोस्तों जो पाली का शिव मंदिर है इसका निर्माण किसने कराया था? दोस्तों बाणवंशी शासकों द्वारा पाली में स्थित शिव मंदिर का निर्माण कराया गया था। और दोस्तों ये जो पाली है यह बाणवंशी शासकों की राजधानी भी हुआ करता था। और दोस्तों पाली का जो शिव मंदिर है दोस्तों इसका जीर्णोद्धार किसने कराया था? तो कलचुरी राजवंश के राजा जाज्वल्यदेव प्रथम द्वारा पाली में स्थित शिव मंदिर का जीर्णोद्धार कराया था। दोस्तों कोरबा जिले में है छुरी कोसगई। दोस्तों जो छुरी कोसगई है इसे कलचुरी राजा बाहरेंद्र शाह द्वारा दोस्तों यहाँ पर इनकी राजधानी को स्थानांतरित किया गया था। दोस्तों यहाँ पर है चैतुरगढ़। दोस्तों जो चैतुरगढ़ है इन्हें छत्तीसगढ़ का कश्मीर के नाम से जाना जाता है। और दोस्तों चैतुरगढ़ से एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि चैतुरगढ़ में स्थित महामाया मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो दोस्तों चैतुरगढ़ के महामाया मंदिर का निर्माण कलिंग राज द्वारा कराया गया था। दोस्तों और ये जो कलिंग राज है यह छत्तीसगढ़ में कलचुरियों की संस्थापक के नाम से इन्हें जाना जाता है। और दोस्तों रतनपुर के महामाया मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो दोस्तों रतनपुर के महामाया मंदिर का निर्माण कलचुरी राजवंश के राजा रत्नदेव प्रथम द्वारा कराया गया था। यहाँ पर है दोस्तों लाफागढ़। दोस्तों कोरबा में है लाफागढ़ और लाफागढ़ को छत्तीसगढ़ का चित्तौड़ के नाम से इन्हें जाना जाता है। दोस्तों यहाँ पर है कुदुरमाल। दोस्तों जो कोरबा जिले में कुदुरमाल है यहाँ पर कबीर पंथियों का पवित्र स्थल है, जिसकी स्थापना मुक्तामणि साहब के द्वारा स्थापित किया गया है।
आप इतने फैक्ट को इस जिले से रिलेटेड करके याद रखिए। साथ ही दोस्तों कल के करंट अफेयर सेशन में जो जो क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर यहाँ पर देखिए। हाल ही में प्रदेश के किस जिले में उद्योग विभाग द्वारा उद्यम समागम का आयोजन 19 जनवरी 2021 को किया जा रहा है? इसका सही आंसर है ऑप्शन फाइव बेमेतरा जिला में किया जा रहा है। आज का दोस्तों प्रश्न है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना है। यहाँ पर देखिए, हाल ही में किसने सतपुड़ा वन्य जीव फाउंडेशन के वन्य जीवों पर आधारित वार्षिक कैलेंडर का विमोचन किया है? दोस्तों इतना जो ऑप्शन दिया है इनमें से आपको जो आंसर सही है दोस्तों उसका आपको आंसर कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।